नमस्कार दोस्तों, रोहित है। आज वीडियो बनाने का मुख्य कारण ये है कि आप हम लोग अभी मान कर ये चल रहे हैं कि एग्जाम में मात्र चौदह दिन बचा हुआ है, ये हम लोग मान के चल रहे हैं। आपका स्ट्रैटेजी भी इसी तरह से डिवाइस किया जा रहा है क्योंकि लास्ट का जो कुछ दिन होता है, दो से तीन दिन आपका ट्रेवलिंग में जाता है, कुछ दिन आपका एंग्जाइटी में जाता है, तो वो घटाकर हम लोग ये मान के चल रहे हैं कि आपका पास चौदह दिन अवेलेबल है। तो जो साइंस कहता है कि कोई भी बिहेवियरल चेंज लाने के लिए मिनिमम कम से कम चौदह दिन आपको चाहिए होता है। तो चूंकि अभी Mission 120 प्लस चल रहा है और हम लोग 67th BPSC तक आपका एकदम कोशिश करेंगे कि 120 आ जाए, क्योंकि सीडीपीओ वगैरह में आप देख रहे हैं कि कट ऑफ हाई जा रहा है। सीडीपीओ इतना कट ऑफ तो कभी नहीं जाएगा, पर प्रश्न का प्रवृत्ति पर निर्भर करता है। तो कुछ सलाह रहेंगे, बाकी अगर सलाह ठीक लगे तो मानिएगा, else you have all the liberty to throw the suggestions into the dustbin you have. अब देखिए, मार्गदर्शन चाहे कोई भी करे, चलना आपको स्वयं पड़ेगा। इस चीज़ से एकदम आप वाकिफ रहें कि मैं करूं, एक्स करे, वाई करे, जेड करे, चलना आपको स्वयं पड़ेगा। और इन चौदह पंद्रह दिनों में आपके द्वारा जो कठिन फैसला लिया जाएगा वह आपका जीवन बदल देगा, जीवन को सुंदर बना सकता है और जीवन का कायाकल्प बदल सकता है। देखिए, हम अगर आप सड़क पर चलते हैं तो कुछ चीज़ों को ऑब्जर्व करते होंगे। एक ऑब्जर्व, ऑब्जर्वेशन ये है कि ये आप कपड़ा देख रहे हैं, ये एकदम इस पर कितनी सलवटें पड़ी हुई हैं इस कपड़े पर, ठीक है। ये आयरन है और ये चाचा हैं जो प्रेस करते हैं। अगर आप इस ऑब्जर्वेशन को देखें तो जितनी सलवटें हैं उस सलवटे, सलवटों को निकालने के लिए चाचा क्या करते हैं कि यहां से एक जो पानी है, पानी इस पर स्प्रे करते हैं और ये जो गर्म आयरन है उस पर चलाते हैं। जब गर्म प्रेस और ठंडा पानी सारी सलवटें निकाल सकता है तो उसी तरह से ठंडा दिमाग और ऊर्जा से भरा हुआ दिल 120 नंबर आपको Prelims में निसंदेह दिला सकता है। यह मेरा वादा भी है और दावा भी है। बस दिमाग को ठंडा रखिएगा और ऊर्जा से दिल को भरा हुआ रखिएगा, एकदम संभव है, एकदम झंडा गाड़ा जा सकता है। एक चीज मेल लगातार आ रहा है कि सर हम लोग परेशान हैं कि रिश्तेदार बहुत परेशान करता है, रिश्तेदार बोलता है शादी करने के लिए, तो हमको भी बोलता है शादी करने के लिए, पर शादी जुआ है, ऐसी थोड़ी किसी ऐरा गैरा से आदमी कर लेगा। जीवन में एक शादी करेगा, हम लोग मध्यम वर्गीय परिवार के लोग हैं, हम लोग को शादी निभाना पड़ेगा, है ना। और ये हम आपको कभी सलाह नहीं देते हैं कि अगर बहुत ही टॉर्चरस रिलेशनशिप है, बहुत ही बेकार रिलेशनशिप है, से नो टू दैट, है ना। पर शादी आसान काम थोड़ी है। तो आपकी मौसी आकर बोलेगी मेरी बेटी टीसीएस में काम करती है, मेरी बेटी सीटीएस में काम करती है, चचा आकर बोलेंगे मेरा बेटा तो विप्रो में काम करता है। अरे भाई सब डीलिंग पैतरा किससे दे रहे हैं? विप्रो में काम करता है, कितना का पैकेज मिलता है आपके बेटा को?
किसी और को जाकर डीलिंग दीजिएगा। तीन दशमलव दो पाँच का आपके बेटा को पैकेज है और वो भी बेंच पर बैठा हुआ है आपका बेटा इंजीनियरिंग करके, और जब बेंच पर बेटा आपका बैठता है ना तो उसको अट्ठारह हज़ार रुपया मिलता है, अट्ठारह से चौदह हज़ार मिलता है। इसे डीलिंग पैतरा मत यहाँ दीजिए और उनके डीलिंग पैतरा से आप परेशान मत होइए, है ना, क्योंकि गिरते हैं सह सवार ही मैदान जंग में, है ना, गिरते हैं सह सवार ही मैदान जंग में, अरे वो तिफ्ल क्या गिरे जो घुटनों के बल चले। उनका बाल बच्चा सब तो टीसीएस अठारह हज़ार और सत्रह हज़ार का नौकरी कर रहा है। कितना भी आपका नसीब फूटेगा उस समय BCW बहुत आगे ग्रो कर जाएगा, आकर यहाँ पे ज्वाइन कर लीजिएगा, है ना। आपका चैनल है, आकर एकदम और एकदम रिस्पॉन्सिबली बोल रहे हैं, अभी तो कुछ नहीं कर सकते हैं, आराम से BPSC दीजिए, अगर नसीब में प्रयास कर लीजिएगा बहुत चीज़ होगा, कुछ भी नहीं होगा तो BCW जिंदाबाद है। कुछ सलाह रहेगा आपके लिए, क्या करना है। सलाह इसलिए रहेगा कि आप मानेंगे उम्मीद करते हैं, नहीं मानेंगे तो आपका कॉल रहेगा। देखिए कोई भी चीज़ें चीज़ को अभी यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज का ये रिपोर्ट है और बहुत कॉमन रिपोर्ट है कि मिनिमम चौदह दिन चाहिए, चौदह से इक्कीस दिन चाहिए, पर चौदह दिन में कोई भी चीज़ का व्यवहार में परिवर्तन लाया जा सकता है। Mission 120 इतना आसान भी नहीं है, बोलना आसान है। देखिए छोटी छोटी चीज़ें जो है ना, छोटा छोटा व्यवहार में जो परिवर्तन लाते हैं, इनका जो मल्टीप्लायर इफेक्ट होता है कम से कम पाँच से दस नंबर का मल्टीप्लायर इफेक्ट होता है। अब मानते हैं कि पहला आप काम करेंगे कि अगर आप ऑफिस में हैं या घर पर हैं, बारह बजे से दो बजे तक आप टेबल पर बैठेंगे, कोशिश करेंगे कि आप वॉशरूम नहीं जाएं, चाय नहीं पिए, कॉफ़ी नहीं पिए, कुछ भी नहीं करें। बारह बजे से दो बजे आपका एग्जाम का समय होता है। आप कम से कम चौदह दिन तक लगातार बारह बजे से दो बजे तक मोबाइल को ऑफ करके, लैपटॉप को ऑफ करके आप पढ़ेंगे। आपको लग रहा हो कि बहुत ही कॉमन बात कर रहे हो, बहुत कॉमन सेंस की बात है, but common sense is not that common, है ना। आप दिमाग को ट्रेन करेंगे, दिमाग को किसी चीज़ को ट्रेन करने के लिए चौदह दिन उसको मिनिमम चाहिए, और इस चौदह दिन में आपका दिमाग इस समय अपने बेस्ट पे चला जाएगा, अपने बेस्ट फॉर्म में आपका दिमाग चाहिए। ये नहीं कि उस समय आपका दिमाग को नींद आ रहा हो, कुछ और कर रहा हो, दिमाग एकदम उस दिमाग ट्रेंड है कि उस समय हमको पढ़ना ही है। तो बारह से दो अगर ऑफिस में हैं तो बैठिएगा, वॉशरूम मत जाइए, जो काम कर रहे हैं करिएगा, पर उस समय आप ये काम करेंगे। दूसरा आपके लिए मेरा सलाह ये रहेगा कि मानते हैं कि अभी आप अपने चैनल पे सारा चीज़ अवेलेबल है, वर्ल्ड ज्योग्राफी वगैरह को मत छोड़िएगा, क्योंकि यही सब आपको ब्राउनी पॉइंट देगा। मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, बहुत लड़का अभी हम अब आ, निकल रहे थे लाइब्रेरी से, एक लड़का अभी अभी कम कंफ्यूज है कि चंद्रगुप्त मौर्य और चंद्रगुप्त में एक ही वो समझ रहा है। बहुत ऐसे कैंडिडेट हैं और BPSC की तैयारी कर रहे हैं, और भाई मतलब इतना रंगा हुआ था अपना करंट अफेयर्स का कि पन्ना बाप बाप कर रहा है, बोल रहा है कि अब छोड़ दो प्रभु, है ना। तो करंट अफेयर्स पे कम ध्यान दीजिएगा। फिर मैं रिपीट कर रहा हूं, एक लड़का दिखा दीजिए जो करंट अफेयर्स के चलते फेल कर रहा है। करंट अफेयर्स के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। तो आपको क्या करना है कि आप वर्ल्ड ज्योग्राफी अपने चैनल पे जाएंगे, वर्ल्ड ज्योग्राफी मानते हैं कि आप पढ़ लिए पाँच का छः वीडियो, छः कॉन्टिनेंट आपको दिया हुआ है। पहली बार किसी चैनल पर ये चीज़ें अवेलेबल हैं और बहुत हम ईमानदारी और बहुत रिस्पॉन्सिबली बोल रहे हैं, है ना। पहले आप लोग कितना वर्ल्ड ज्योग्राफी करके जाते थे? नहीं जाते थे। तो मानते हैं आपने ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट दिया हुआ है, नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट दिया हुआ है, अफ्रीका दिया हुआ है, ठीक है, साउथ अमेरिका दिया हुआ। आप ये वीडियो किए या आपने नोट्स को कर लिए, उसके बाद आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को अटेम्प्ट लेंगे। कोई भी test series, full length test series नहीं अटेम्प्ट करेंगे, नहीं मतलब नहीं। अगर फुल लेंथ टेस्ट सीरीज वो इसलिए दिया जाता है ताकि आप उसका कोर्स बाई करें। वो कोई आदमी सस्ता भांग लेके और चिल्लम लेके बैठा हुआ है और क्वेश्चन सेट कर दिया, उसका कोई रिलेशनशिप नहीं है BPSC से। बेस्ट टेस्ट सीरीज हम भी कभी लॉन्च करेंगे, वो कूड़ा है इस टेस्ट सीरीज के सामने। तो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मानते हैं, आपने मॉडर्न हिस्ट्री ऑफ बिहार पढ़ा, एक बार हम ये नहीं बोल रहे कि सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट लीजिएगा, हम ये बोल रहे हैं कि रैंडमली दस क्वेश्चन उठाए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का, अटेम्प्ट ले लिया। विश्वास करिए, अगर आपने मेरा वीडियो किया है, BCW का वीडियो किया है, निन्यानवे परसेंट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपसे बन जाने चाहिए। और नहीं बनेगा तो टेलीग्राम ग्रुप में तुरंत डीएम करिएगा कि क्या पढ़ाए हो भाई, ठीक है। पहली बात ये। और क्या करेंगे, अब जैसे देखिए हमारे ऐसा प्राणी जो सुबह में चार पाँच बजे हमको नींद आता है, ये बहुत ही खराब हैबिट है, पर इसको सुधारना स्टार्ट किए हैं। तो कैसे आप सुधारेंगे चौदह दिन में? आपका भाई वो आदमी का दिमाग ही रात में काम करता है। तो अगर आप चार बजे सुबह में आपको नींद आता है तो इसको पहला दिन आप घटा के साढ़े तीन बजे करिए, साढ़े तीन, दो दिन साढ़े तीन में सोइए, फिर घटा के इसको तीन बजे लाइए, फिर घटा के इसको इस तरह से करना है कि आप बारह से एक बजे के आसपास सो जाइए, क्योंकि एग्जाम के दिन देखिए दिमाग का फ्रेश होकर जाना, स्वस्थ होकर जाना बहुत ज़रूरी है। ये चीज़ें आपको बहुत ही ट्रिवियल लग रही होंगी, पर क्या करें, ट्रिवियल चीज़ है, बताना ज़रूरी है, क्योंकि एक दोस्त के नाते, एक बड़ा भाई के नाते जो हमसे छोटे हैं उसको मान लीजिएगा, है ना। तो इस चीज़ को आप छोटी बातें हैं, हैबिट में लाइए, बहुत ज़रूरी है। रूटीन को सुधारना बहुत ज़रूरी है। फुल लेंथ टेस्ट सीरीज नहीं करेंगे। और ये जो आप लोग को एक नया आपको आदत चढ़ा हुआ है कि किसी टेलीग्राम ग्रुप में घुसे, वहाँ पे क्विज अवेलेबल है, ठक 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 क्विज मार दिए। अरे उस क्विज से तुमको क्या मिला यार, उससे आप कुछ सीखे हैं ही नहीं। हम बोल रहे हैं कि टेस्ट आप आधा घंटा का दीजिए, अगर उस टेस्ट का एनालिसिस में आपने अढ़ाई घंटा नहीं दिया तो वो टेस्ट सीरीज बेकार है दोस्त। और यही these are the perfect recipe for the failure, यही कारण है हम बार बार रिपीट कर रहे हैं। और आपको क्या करना है, देखिए अपना कॉन्फिडेंस बूस्टर सीरीज चल रहा है, आप कॉन्फिडेंस बूस्टर सीरीज को बहुत सीरियसली लीजिए, प्लीज बहुत सीरियसली लीजिए। इस कॉन्फिडेंस बूस्टर सीरीज में मेरा योगदान जीरो होता है, क्योंकि ये कॉन्फिडेंस बूस्टर सीरीज अमरेश भाई का कंसेप्ट है और निखिल भाई इस पर काम करते हैं। प्रतिदिन जो आपको क्वेश्चन आता है, आपको लगता होगा कि ऐसे ही लोग क्वेश्चन दे दिया, भाई 20 क्वेश्चन सेलेक्ट होता है, 20 क्वेश्चन में डिसाइड होता है कि 10 क्वेश्चन फिर चुना जाता है। उस 10 क्वेश्चन में यह किया जाता है कि 7 से 8 क्वेश्चन आपका रिवीजन करवा दिया जाता है और 2 से 3 क्वेश्चन आपको नया इन्फॉर्मेशन प्रदान किया जाता है कि बच्चा को नया इन्फॉर्मेशन भी दे दीजिए, जो एस्पिरेंट उनको नया इन्फॉर्मेशन कुछ दे दीजिए जो एग्जाम संबत रहता है, है ना। तो इसको कॉन्फिडेंस बूस्टर सीरीज को आप बहुत सीरियसली लेंगे, उसके वीडियो डिस्कशन को बहुत सीरियसली लेंगे, क्योंकि अमरेश भाई और निखिल भाई को देखिए एग्जाम का एनालिसिस इनको ज़्यादा है, एग्जाम निकालना, एग्जाम के लिए क्या ज़रूरी है इनका ज़्यादा, इनको ज़्यादा एक्सपर्टीज़ है। आप अगर मेरा वीडियो देखेंगे तो हम दूसरे डोमेन में काम करते हैं। मेरा ये नहीं है कि अगर हमारा है कि अगर हम किसी को रिवोल्यूशनरी स्ट्रगल पढ़ा रहे हैं तो मेरा ये मानना है कि वीडियो देखते देखते अगर बच्चा भारत माता की जय नहीं बोला तो क्या रिवोल्यूशनरी स्ट्रगल पढ़ा भाई। उसको भारत माता की जय बुला देना है, जोड़ से जोश में हम भी आ जाते हैं और आपको भी ला देते हैं। उसका एग्जाम से कोई संबंध नहीं है। पढ़ने में भले मजा आएगा पर एग्जाम से संबंध इसका है, कॉन्फिडेंस बूस्टर सीरीज का है, इसको आप बहुत सीरियसली लेंगे। दूसरी बात, करंट अफेयर्स का आपको पता है कि बहुत दिन से निखिल सर करंट अफेयर्स नहीं लेके आ रहे थे, क्योंकि इसलिए नहीं लेके आ रहे थे कि हम कुछ भी आपको नहीं थोप सकते हैं, हम लोग रिस्पॉन्सिबली काम करना चाहते हैं। आज आपको करंट अफेयर्स का क्वेश्चंस मिला होगा, बहुत ही क्वालिटी क्वेश्चंस मिला होगा, और ये करंट अफेयर्स का सिलसिला जारी रहेगा। निखिल सर कंटिन्यू करेंगे करंट अफेयर्स को और सीबीएस भी कंटिन्यूड रहेगा। तो प्लीज़ इन दोनों चीज़ को आप सीरियसली लीजिए। बाकी आपका मानना है, नहीं मानेंगे तो इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता है ना। Signing off, Rohit.